हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। दोस्तों, CET क्वालिफाई को लेकर आप सभी को पता होगा कि मुहिम चली हुई है और सभी लोग, चाहे वो कोई एजुकेटर है या फिर कोई सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, सभी लोग अपने अपने स्तर पर प्रयास कर रहे हैं। और यदि ये CET क्वालिफाई होगा तो सभी के प्रयास से ही होगा, आपको पता है इस चीज़ का एक आदमी का श्रेय इसको कभी नहीं जाएगा। हालांकि दोस्तों, आप सभी को ये भी ध्यान होगा कि CET क्वालिफाई का जो विषय है, जो इशू है, जो स्टार्ट मैरिज किया था वो Knowledge Tv DESI TAAU के द्वारा, और हमने ये CET के जो टॉपर्स बच्चे हैं उनके खिलाफ नहीं शुरू किया ये भी, और इसमें CET टॉपर्स को नुकसान भी नहीं है। यदि CET क्वालिफाई हो जाता है तो जो CET टॉपर्स हैं उनको भी कहीं ना कहीं ये लगेगा, हाँ वे भी एक अच्छी जॉब की दौड़ में शामिल हो पाएंगे। और दोस्तों, इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए एक बच्चा भी कमेंट कर रहा है कि भाई ताऊ तूने कैसे शुरू किया था, तो भाई बता देता हूँ कि CET को लेकर जो ट्विटर पे अभियान चला गया था वो भी Knowledge Tv DESI TAAU के द्वारा शुरुआत की गई थी। मतलब सपोर्ट उस टाइम पे भी सभी ने किया था, हालांकि उस टाइम कुछ विरोधी भी थे या उस सपोर्ट में सामने नहीं आए थे, लेकिन अब सभी लोग धरातल पर उतर के काम कर रहे हैं इसके लिए, तो सभी की जो मुहिम है वो रंग जरूर लेके आएगी, आज नहीं तो कल भाई प्रयास जो कर रहे हैं, सांझा यदि प्रयास होगा तो सफल जरूर होगा। और आज भी मैं हिसार गया था सत्रह तारीख को, वहाँ पे दीपक लाठर सर आए थे और बच्चे भी आए थे, लेकिन जितनी अपेक्षा मतलब उम्मीद थी उतने बच्चे नहीं आ रहे। कमेंट में तो बहुत ज़्यादा बच्चे बोल रहे हैं कि ताऊ जी ये होना चाहिए, ताऊ जी वहाँ पे आओ, ताऊ जी वहाँ पे आओ, आ, आ ताऊ जी आप ये करो। जब हम स्टेप आगे बढ़ाते हैं तो साथ में मुश्किल से भाई आज वहाँ पे पच्चीस तीस बच्चे ही आए थे। दूसरा, कल अट्ठारह तारीख को भाई सुनील बोरा सर, परवीन उड़ान सर, बहुत सारे अध्यापक जो और भी हैं सभी हिसार आ रहे हैं रेड स्क्वायर मार्केट में, मैं भी आऊँगा, तो आप सभी भी ज़रूर आइएगा, लेकिन आप अपनी जिम्मेवारी पे आइएगा, किसी के कहने से नहीं, बल्कि आपके दिमाग में होनी चाहिए कि CET क्वालिफाई मुद्दा ये आपके हक में बात की जा रही है या आपके विरोध में बात की जा रही है। क्योंकि जब तक आपको खुद ये तसल्ली नहीं होगी कि हाँ ये जो अध्यापक हैं ये आपके लिए कर रहे हैं, तब तक आप अब दिल से काम नहीं कर पाओगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, इस विषय को अच्छे से समझे, नहीं समझ में आ रही है तो भाई मैंने इसके ऊपर वीडियो डाल रखी है, आप उन वीडियो को देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। और दूसरा एक और रिक्वेस्ट आपसे, यदि आपके लिंक में कोई पत्रकार वगैरह है, ठीक है, जो सोशल मीडिया पे काम करते हैं, पत्रकार रिपोर्टिंग करते हैं, उन साथियों से भी आप संपर्क कीजिएगा, सुबह कल उनको भी बुलाएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि जब ये चीज़ हर जगह मार्केट में चल पड़ेगी तब ये चीज़ सरकार क्या करेगी, इसके ऊपर गौर करेगी कि भाई पब्लिक चाहती है ये चीज़ और ये कोई ख़ास विषय है, ज़रूरी विषय है, इसलिए पब्लिक चाहती है। तो जितने ज़्यादा वहाँ पे रिपोर्टर आएंगे, बच्चे आएंगे, तो उतना ही मुद्दा क्या बनेगा, वो सरकार तक पहुँचेगा। हालांकि मैं और जो ये जो लोग इसके साथ काम कर रहे हैं, नीचे नीचे जो काम कर रहे हैं लोग, ये प्रयास कर रहे हैं, सभी सिर्फ एक साथ, एक कंडीशन के साथ आपके साथ खड़े हुए हैं कि कोई भी गलत तरीके से काम नहीं किया जाएगा, स्वाभाविक तरीके से, संवैधानिक तरीके से काम किया जाएगा, लीगली काम किया जाएगा। क्योंकि कल जो वहाँ पे ज्ञापन देने का काम किया जाएगा वो भी परमिशन ले रखी है, परमिशन लेके ही किया जा रहा है, कोई वहाँ पे हा हुल्ला नहीं करना है, शांतिपूर्वक तरीके से अपने को रेड स्क्वायर मार्केट से चलना है और डीसी साहब के यहाँ पे हमें वो ज्ञापन दे के आना है, ठीक है। और भाई शांतिपूर्वक तरीके से ही काम निकलते हैं, हा हुल्ला में कभी काम नहीं निकलते हैं। बाकी भाई राजेश हमेशा CET क्वालिफाई विषय, मुझे लगता है कि भाई CET क्वालिफाई होना चाहिए, तो मैं आज भी साथ हूँ, पहले भी साथ था, और कल यदि कोई हिसार के आसपास काम हुआ तो भी राजेश सबसे आगे आपको मिलेगा, ठीक है। बाकी कुछ लोग कह रहे हैं कि मेरे पास फ़ोन नहीं किया, भाई ये किसी की शादी का न्योता नहीं है, ये आपको लगता है कि विषय है और आप बच्चों के साथ खड़े हो तो आप अपने आप आइएगा इस चीज़ में, ठीक है। तो ये कुछ बातें थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। मैं तो आज भी भाई गया था शहर मधुबन पार्क में, ठीक है, और कल हिसार रेड स्क्वायर मार्केट में भी आएंगे, कहीं और होगी हिसार के आसपास जहाँ पे भाई सुइटेबल होगा ना तो वहाँ पे भी आएंगे, ठीक है। और यदि कभी बड़े लेवल पे हुआ भाई पंचकूला जाना पड़ा, चंडीगढ़ जाना पड़ा, तो भाई स्पेशल वहाँ पे भी पहुँचेंगे, पहले भी पहुँचे आगे भी पहुँचेंगे, ठीक है। कल अट्ठारह तारीख को रेड स्क्वायर मार्केट में साढ़े दस बजे, ठीक है, ज़रूर पहुँचेगा। और कौन कौन आ रहा है COMMENT बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।